दोस्तों कई मेरे बाईों को नहीं पता था ह्युन्डा poking 101 충성 के बारे में लेकिन मैंने जैसे उसके उपर विडियो बनाये काफी लोगों को पता चला उस वीडियो पे काफी तगड़ा रिस्पॉंस मिला मुझे और काफी लोगों को पता चला कि हमें हिंडा की ग्रांड आइटेन नियोस वाली प्राइज में भी एक SUV मिल सकती है यानि हैच बेक के दाम में आपको एक SUV मिल सकते बड़ी गाड़ी मिल सकती है कई मेरे भाइयों ने फिर उस वीडियो को देखने के बाद मुझे इंस्टाग्राम पर कॉंटेक्ट किया कि ये ये वीडियो तो एक प्रिवी था आप इसके उपर एक डिटेल वीडियो बनाओ ताकि हमको ज्यादा इंफोर्मेशन मिल सके तो इस वीडियो में आप देखेंगे हिंडाई EX1 SUV का एक डिटेल वीडियो जिसके इंतर इसका एकस्टिरियर इंटिरियर प्राइज एंजीन ओप्षन लॉंच डेट सभी के बारे हम डिसकस करेंगे वीडियो बहुत ही साथ नॉलिजेबल होने वाले वीडियो को एंड तक दिखना ताकि सार इंफोर्मेशन मिल सके लेकिन अगर आपको जल्दी है एक दो महिने में ही कार चाहिए तो इस बजट में SUV हिंडाई की वेन्यू एस हिंडाई वेन्यू का सबसे ज्यादा वेल्यू पर मनी है तो अगर आपको जल्दी है गाड़ी लेने की तो हिंडाई वेन्यू सघ्रिवियू और ड्राइv रिव्यू यानी ठ बात कले थे हुद्याई AXVpan credited से आपको ये थोड़ी सी वेन्यू इंसपाय्ट लगेगी आपभी स्पायश्यःट्स देख रहे होंगे गाड़ी covered है लेकिन जो भी जानकारी है वो मैं आपको बता देता हूँ इसके अंदर front में आपको split headlamp function देखने को मिलेगा basically जो DRL है वो bonnet के side होगे और जो main headlight का unit है वो square shape में आपको bumper के अंदर integrated मिलेगे यहाँ आपको front में बड़ा सा hyundai का logo देखने को मिल जाएगा लेकिन grill होगी वो थोड़ी सी change कर दी होगी venue से बात का लेते हैं bumper की यहाँ आपको fog lamps भी देखने को मिल जाएगी और radiator grill भी देखने को मिल जाएगी front से venue inspired look होगा लेकिन side से game changer होगा साइड से आपको ज्यादा लंबी या फिर चौड़ी तो नहीं लगेगी लेकिन इसके जो अलवाविल से उसका design काफी attractive है dual tone अलवाविल मिलेंगे front में disc rear में drum brakes मिलेंगी यह जो अलवाविल से उसका design काफी attractive dual tone है यानि diamond cut finish के साथ आता है यह 15 या फिर 16 इंचिस के अलवाविल्स होंगे बात कर लेते ओवार्वेंज की तो यह एक नए design के साइट है यह आपको auto folding ओवावेंज मिलेंगे और आप इसको internally electric adjust कर पाएंगे बात कर लेते और डूर हैंडल की तो यह body color होंगे आपको chrome door handles नहीं मिलेंगे लेकिन जो keyless entry वाला बटन होता है वो सिर्फ आपको driver side मिलेगा को driver side नहीं मिलेगा बात कर लेते ऊपर की साइड तो चट पे आपको roof rails रिखने को मिल जाएगे और अपर विरेंज में आपको shark फिन एंटीना भी देखने को मिल जाएगा यह जो roof rails वो functional नहीं होंगे यह सिर्फ एक show के लिए होंगे इसके उपर आप सामान लोड़ नहीं कर पाएंगे अब एक बड़ा सवाल के इसके अंदर sunroof आएगी की नहीं तो जी नहीं दोस्तों इसके अंदर sunroof फिंड़ ओफर नहीं करेगा हो सकता है कि लेटर थोड़ा price बढ़ा चाता है उसको यह कम करने के लिए फिर रियेर्स पार्किंग कैमेरा ये नॉर्मल पार्किंग कैमेर ओंग हो का like Live Alright आपको नहीं मिलेगा रियर स्पार्किंग सेंसर रियर वाइपर विद वाशर इतने फिचार आपको रियर में मिलेंगे ही मिलेंगे तो हमने इसकी एक्सेयर की बात कर ली चलिए बढ़ते हैं इसके इंटिरियर की तरफ बात कर लेते हैं पहले रियर की रियर में आपको फैब स्पेस मिल जाएगी स्कूप डाउट सीट बैग होगे और मैगजिन होल्डर्स भी दे देगा अगर बात कर लेते रियर की कमफर्ट की तो आपको एसी वैंड्स भी मिल जाएंगे चार्जिंग सोकेट भी मिल जाएगा या आपको स्पीकर एंड बोटर होल्डर मिल जाएगा बात कर लेते हैं फ्रंट की जो फ्रंट्स होगी वह हाइट आज़स्टेबल होंगी एक हट कोई भी Heating Fed childhood function नहीं होगें फ्रंस सीट पिलेधर की फ्टेवरिक मटीरास में आइबंगी बात कर लेते हैं नहीं है cruise controllers के अंदर Hyundai Hyundai से cruise control भी देगा बात कर लेते हैं इंस्ट्रुमेंटल क्लस्टर की तो यह 7D इंस्ट्रुमेंटल क्लस्टर होगा आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं लिकिन एसा ही कुछ सिमिलर आपको देदेगा बात कर लेते मेन इन्फोटेन्मेंट की इन्फोटेन्मेंट आपको एट इंचिस का मिलेगा टॉप फिरेंट्स में जो की सपूर्ट करेगा एंडर्ड ऑटो एपल कार्प्ले नेविगेशन और हिंडाइ बात कर लेते एसी की तो नार्मल जो लोड वेंट्स होंगे उसके अंदर आपको नार्मल इसी मिलेगा लेकिन अपर वेंट्स में आपको आपको आटोमेटिक वंजन क्लाइमिट कंट्रोल एसी देखने को मिल जाएगा यहाब आपको वायलेस चार्जिंग पैड और मल्टी ज करता का मिलेगा बात कर लेते सिर्ड़ मेंten नॉर्मल अपर वेंट्स में अचालैम होंगे बात कर लेते ऊप्षन के साथ यह आएगी दो engine option confirm है एक expected है बात कर लेते हैं confirm पेट्रोल एंजिन की तो 1.2 लीटर का पेट्रोल एंजिन जो की ठीक टाक पावर एंड टॉक जेनरेट कर लेता है दूसरा 1.5 लीटर का डीजल एंजिन जो भी ठीक टाक पावर लेकिन माईलेज ज्यादा प्रोडूस करता है बात कर लेते गेरवक्स ऑप्शन की तो 5-speed manual 5-speed IMT यानि intelligent manual transmission जो की clutchless transmission होगा manually transmission होगा लेकिन clutch भी ना का बात कर लेते हैं इसके automatic की तो automatic में 2 expectation है या तो 6-speed का top converter या फिर 7-speed का DCT transmission देखने को मिलेगा बात कर लेते हैं price की शाड़े 4 से लेकि 8 लग तक की या फिर 6-10 लग तक की range में आएगी 6-9 लग तक की भी होगी क्योंकि 9 लग से उपर यह पहुचाएगा नहीं बात कर लेते हैं और यह हिंडाइ के एक सोन SUV आपको एपरिल या फिर में महिने में लांच हो जाएगी लेकिन अगर आपको एपरिल या फिर में महिने तक नहीं रुकना है आपको जल्दी गाड़ी लेनिये तो आपके पास इसी बजट में एक option है हिंडाइ की S variant या फिर बलेनों का बलेनों आपके चेकड़ लेना तो आए होफ मैंने आपको सारी डिटेल से इंफरमेशन दे दी होगी अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दिना साथी साथ नयों चनल को सस्क्राइब कर दिना चैनल सस्क्राइब करने से मुझे भी मोटिवीशन मिलता है ऐसे अच्छी व झार चार कि प्सक्राइब के अचैनल कोे अच्छी ओना चे खची से विई दूब कर द59